Hello Friends, आज बनाएंगे गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा चटपटा क्रिस्पी नाश्ता। इस बात की तो गारंटी है कि इस नाश्ते को आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा है। तो चलते हैं फ्रेंड्स, अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ जाती है तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लिया है और इसमें एक कटोरी गेहूँ का आटा डाल दिया है। एक कटोरी गेहूं का आटा है और उसी के साथ में एक कटोरी मैदा डाल दिया है। आप चाहें तो इसे पूरा का पूरा गेहूं के आटे से बना सकते हैं या मैदे से भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ फिफ्टी फिफ्टी ले लिया है, ठीक है। नमक थोड़ा सा इसमें डाल देते हैं, जैसे मटरी अटरी में डालते हैं ना, थोड़ा सा आधा स्पून के लगभग अजवाइन को हाथ से थोड़ा सा क्रश करके डाल दीजिएगा। आधा स्पून ही यहाँ पर कलौंजी है, इसका भी बढ़िया फ्लेवर आएगा। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। आपके पास अगर कसूरी मेथी है तो उसको भी आप क्रश करके इसमें डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा मोयन के लिए तेल। तो तेल यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, लगभग आप तीन से चार चम्मच डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको मिक्स करिएगा और थोड़ा सा हथेलियों से रब करते हुए तेल को हमें आटे के साथ में मिक्स कर लेना है, जिससे कि मोयन इसमें बढ़िया से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच मोयन डालकर इसे अच्छे से मिक्स किया है। बढ़िया से देखिए एक मुट्ठी सी बन रही है। बस इसी तरीके का मोयन आपको लगाकर रेडी करना है। अब बस यहाँ पर देखिए मोयन को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे गूँथ लेना है। बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं बनाना है इसका, मतलब जैसे कि हम लोग रोटी का बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से आप इसको गूँथ कर रेडी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आटे को लगाते वक्त आपको ध्यान रखना है, थोड़ा-थोड़ा पानी ही डाल के आप इसको गूँथिएगा, जिससे कि ये बहुत ज़्यादा पतला ना हो, क्योंकि अगर ये थोड़ा सा पतला आपने गूँथा ना तो इसका नाश्ता नहीं बन पाएगा सही से। तो आप देख रहे हैं मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से गूँथ रही हूँ और इसी तरीके से आप इसे गूँथ कर थोड़ा सा चिकना कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आटे को हमने अच्छे से गूँथ लिया है और इसका जो नाश्ता बनेगा ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए इसको ऊपर से थोड़ा दो, दो तीन ड्रॉप ऑयल के डाल दीजिएगा और थोड़ा सा चिकना कर देना, ठीक है। इसी तरीके से करके हमें इसे ढक कर रख देना है दस मिनट के लिए। तब तक हम कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो यहाँ पर चार उबले हुए आलू हैं, इनको अच्छे से मैश कर लेना है। फोक की हेल्प से मैं मैश कर रही हूँ क्योंकि अभी आलू गर्म है। अगर ठंडी है तो आप हाथ से भी इसको मैश कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छोटे साइज़ का प्याज है, बारीक बारीक करके इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आप लोग प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आधी चम्मच के लगभग यहाँ पर धनिया पाउडर डाल देंगे। वन फोर्थ स्पून भुने जीरे का पाउडर डालेंगे। जीरे को भून लिया है, फिर उसको पीस लिया था।
और आधी चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर डाल देंगे। अमचूर पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला डाल सकते हैं। वन फोर्थ स्पून गरम मसाला डाल देंगे और इसी के साथ ही यहाँ पर डाल देंगे एक चम्मच के लगभग पाव भाजी मसाला। इससे बढ़िया सा फ्लेवर आ जाता है। आधी चम्मच के लगभग कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और इसी के साथ ही ऐड कर देते हैं अपने टेस्ट के अनुसार नमक। अब इसमें बच्चों की पसंदीदा सॉस हम डाल देते हैं, टमाटो सॉस। तो एक या दो चम्मच डाल रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसके भी कर सकते हैं, या तो आप ग्रीन चटनी जो होती है ना, धनिया पुदीने की चटनी, वो है, आप उसको भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर हरा धनिया बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर दिया और सभी चीज़ों को इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर रेडी कर रहे हैं अपने नाश्ते के लिए फिलिंग। ये फिलिंग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, इसको बिना फ्राई किए हुए बना रहे हैं। फटाफट से बनकर रेडी हो जाता है। आप चाहें तो पनीर की फिलिंग भी बना सकते हैं, या इसमें आप अगर कुछ और सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं ना, बारीक चॉप करके उनको भी ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल तो मैंने आलू की चटपटी सी फिलिंग बनाकर रेडी कर लिया है। अब इसको रख देते हैं साइड में। अब यहाँ पर मैंने जो किचन टॉप है उसको क्लीन कर लिया है, क्योंकि मैं इसी में इसको बेलने वाली हूँ। आप चाहें तो जो चकला होता है ना उस पर ही बेल सकते हैं। तो यहाँ पर जो आटा है उसने भी अच्छे से रेस्ट कर लिया है और उसके बाद थोड़ा सा इसको चिकना कर लीजिएगा। आटे को चिकना करने के बाद इससे हमें छोटी-छोटी लोई तोड़कर रेडी कर लेनी है। जैसे नींबू का शेप होता है ना, छोटे वाले नींबू का, बस उतना उतना आप इसकी लोई तोड़ लीजिएगा। अब यहाँ पर एक लोई को इस तरीके से हाथ के बीच में हथेलियों में रखना है और इसे इस तरीके से चपटा कर लेना है। और जैसे हम रोटी को बेलते हैं ना, बस उसी तरीके से आप बेल लीजिएगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं क्योंकि हमने इसमें मोयन का यूज़ किया है। अब इसे हमें मोटाई भी मतलब आपको ध्यान रखना है, जैसे रोटी की रखते हैं ना, बस उसी तरीके का रखना है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। तो मैं आपको ये देखिए साइड में दिखा रही हूँ कि कितना ज़्यादा हमने इसको मोटा बेल कर रेडी किया है। अब नाइफ़ की हेल्प से एक कट लगा देंगे सेंटर पे और अब ये देखिए इस तरीके से आपको नाइफ़ की हेल्प से कट लगा देने हैं। तो इसमें कुछ भी ऐसा ट्रिक नहीं है फ्रेंड्स, थोड़ी थोड़ी दूर पर आप इस तरीके से कट लगा देंगे ना तो हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छी सी डिज़ाइन आ जाएगी, मतलब कि बहुत सारी परतें आ जाएंगी। अब जो हमने आलू का मसाला बनाया था ना, उसको इस तरीके से थोड़ा सा पोर्शन, मतलब कि आप देखना कि कितना स्पेस है आपके पास, उस हिसाब से आप आलू का पोर्शन यहाँ पर रखिएगा मसाला की स्टफिंग। और इस तरीके से आप रोल करना, ठीक है। थोड़ा थोड़ा इस तरीके से हाथ से उठाते हुए आप इसको रोल करेंगे ना तो बहुत ही अच्छी सी एक डिज़ाइन आने वाली है हमारे नाश्ते में। और नीचे वाला जो भाग है ना, आप इस तरीके से दबा दीजिएगा, मतलब कि सील पैक कर दीजिएगा, बहुत ही आराम से चिपक जाता है। आपको इसमें पानी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो भी साइड्स हैं वो भी आराम से चिपक जाएंगे। ये हमारा एक नाश्ता बनकर रेडी है। इसी तरीके से हम दूसरा नाश्ता भी बना लेते हैं और बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सिंपल आपको बेलना है, कट लगाना है और अपनी फिलिंग को स्टफ कर देना है।
तो फ्रेंड्स, लग रहा है ना कि बिल्कुल से यूनिक सा नाश्ता है, जिसे भी आप खिलाएंगे ना तो यकीन मानिए एक बार पूछेंगे ज़रूर कि इसको आपने कैसे बनाया, क्योंकि जो इसकी डिज़ाइन आएगी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बिल्कुल लेयर्स में रहेगा ना तो ये नाश्ता देखने में, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और बनाना कुछ भी मतलब कठिन नहीं है, आप देख ही रहे हैं बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर भी रेडी हो जाता है। तो मुझे इस रेसिपी के लिए ना नाम आया है layered samosa, क्या सही रहेगा? अगर आपके मन में कुछ और नाम आ रहा है तो आप वो भी सजेस्ट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं। नाम चाहे जो भी हो लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर देखिए इसी तरीके से कर कर हम सभी नाश्तों को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सभी हमने अपने नाश्ते बनाकर रेडी कर लिए हैं और 10 पीस बनकर यहाँ पर रेडी हुआ है। अब यहाँ पर लिया हमने 4 चम्मच गेहूं का आटा और 4 चम्मच ही मैदा लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा नमक कि ये फीका ना लगे। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है, आधा स्पून के लगभग चिली फ्लेक्स डाल दिया है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पतला सा इसका बैटर बनाकर रेडी करना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही आप इसका बैटर बनाइएगा और मैं बाद में आपको दिखाती हूँ कितना पतला रखना है, मतलब कि काफ़ी पतला रखना है। ये देखिए बिल्कुल पोरिंग वाला कंसिस्टेंसी रहेगी इसकी, ठीक बिल्कुल भी मत रखिएगा, बिल्कुल से हल्की सी लेयर आनी चाहिए इस तरीके की, मतलब कि जो हम अपना नाश्ता बनाया ना इसमें जब डिप करेंगे तो हल्की सी लेयर आनी चाहिए, मोटी लेयर नहीं जानी चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा नाश्ता बनकर जो रेडी किया है इसको हमें इसमें डिप करना है और बस अच्छे से एक कोटिंग हो जानी चाहिए पतली सी, बस इसी तरीके से हमें बनाकर रेडी करना है। अब साइड में मैंने गैस पे तेल रख दिया है गरम करने के लिए और अपने नाश्ते को एक एक कर कर इसमें डालते जाएंगे। तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम फिर बिल्कुल से स्लो कर दीजिएगा और स्लो फ्लेम पर इसे हमें फ्राई करना है। और जब ये स्लो फ्लेम पर आप इसको फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर रेडी होता है, अंदर तक पक जाता है और जितनी लेयर्स हैं ना एकदम से क्रिस्पी हो जाती हैं। तो यहाँ पर अलट पलट के लाइट गोल्डन कलर आने तक आप इनको फ्राई कर लीजिएगा। और अभी आप देख सकते हैं कितना प्यारा से इनमें कलर आ गया है। तो बस इसी तरीके से हमें इनको फ्राई करके रेडी करना है और देखने में लग रहा है ना बिल्कुल से अमेजिंग सी रेसिपी। इस तरह से आटे के ऊपर से हमने जो कोटिंग किया ना इसकी वजह से तेल को बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। तो इसी तरीके से हम अपना दूसरा बैच भी फ्राई करके रेडी कर लेंगे। समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी तो आपने बहुत बार बनाया होगा, खाया होगा, लेकिन ये आज की जो रेसिपी है बिल्कुल से डिफरेंट है। बनाने का तरीका भी बिल्कुल से सिंपल है और इसके अंदर जो फीलिंग है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अगर आप आलू के साथ बनाना चाहते हैं तो आलू के साथ जैसे मैंने बनाया ऐसे बना सकते हैं, नहीं पनीर की और चीज़ की स्टफिंग करनी है तो आप चीज़ के साथ में भी इसे बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता बनकर रेडी होता है। तो ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी फ्राई होकर रेडी हो गया है। किसी भी मेहमान को अगर आप इसे सर्व कर देंगे ना तो यकीन मानिए पूछेंगे ज़रूर कि आपने इसको कैसे बनाया, समझ ही नहीं आएगा कि इन्होंने किस तरीके से इसको डिज़ाइन दिया है।
तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है फ्रेंड तो लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मेरी आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। और यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी है। अभी बहुत ज़्यादा गर्म है, मेरी फिंगर्स जल जाएंगी, लेकिन बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी था फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो एक बार तो बनाना बनता है इस नाश्ते को। और आज की रेसिपी में आपको कुछ भी नया और यूनिक लगा है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और तो और आप ये भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं कि मेरी रेसिपी को किस शहर, किस स्टेट और किस कंट्री से देख रहे हैं, मुझे जानकर बहुत अच्छा लगेगा। तो आप लोग इस यूनिक से क्रिस्पी से नाश्ते को बनाइए और मैंने इसे सर्व किया है टमाटो सॉस के साथ में, तो आप लोग भी इंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.